कुपोषित बच्चों के लक्षण मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो बच्चे कुपोषित होते हैं वे अत्यधिक कमज़ोर, चिड़चिड़े हो जाते हैं। जो भी वो खाना खाते हैं तो वो उनके शरीर में नहीं लगता है। एनीमिया, डायरिया जैसे रोग भी उनमें हो जाते हैं। ये कुपोषित के लक्षण होते हैं। कुपोषित से जैसे कुपोषित बीमारी मैरेस्मस और क्वारिस्कोर कहलाती है, जो प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण से ये बीमारियाँ होती हैं। जैसे इडीमा हो जाता है पैरों में पैरों में इडीमा तक हो जाता है, उसे हम क्वेरिस्कर रोग कहते हैं। तो ये सारी बीमारियाँ हमें कुपोषण, जो कुपोषित बच्चे होते हैं, कुपोषण का जो शिकार हो जाते हैं, उनमें होती हैं। तो हमें इनसे बचने के लिए सर्वप्रथम क्या करना है कि जैसे हम अधिक, अत्यधिक पानी मिला हुआ दूध बच्चों को ना दें। जो बच्चे जैसे छः महीने से ऊपर के हैं तो उन्हें हमें पानी मिला हुआ दूध नहीं देना चाहिए। विटामिन युक्त जैसे आहार अत्यधिक लें, फ्रूट्स का सेवन, जूस का सेवन, प्रोटीन युक्त आहार, मीट अंडे का हम अत्यधिक सेवन करें। हर बच्चे को दो घंटे के बाद हमें खाना खिलाना है और चाहे वो मना भी करे तो हमें बच्चों को फोर्स करना है कि खाए, क्योंकि हमारी कोशिश तो यही रहती है कि भाई बच्चा खाए और उसके शरीर में भी लगे। तो हमें कोशिश यही करनी चाहिए कि बच्चे को हर दो घंटे के बाद हमें खाना खिलाना है। और अगर जो बच्चा जैसे माँ का दूध पीता है तो हमें ब्रेस्ट फीडिंग करवाते रहना चाहिए। जितना ज़्यादा हो हम बच्चे को हमें माँ का दूध पिलाना है।